Congress का मंथन हुआ है। Congress स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक खत्म हो गई है। लोकसभा चुनाव को लेकर चर्चा हुई, उम्मीदवारों पर मंथन हुआ। Bhupesh Baghel और TS Singh deo इस बैठक से रवाना हो गए हैं। बैठकों के दौर लगातार चल रहे हैं। प्रभारी की जिम्मेदारी भी अब बदली है। स्क्रीनिंग कमेटी की महत्वपूर्ण बैठक और सीधे अशरफ काजमी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे समझते हैं क्या कुछ इस बैठक से निकल कर आया। अशरफ, बैठक हुई, क्या कुछ निकल कर आया है? Bhupesh Baghel, TS Singh deo रवाना हो चुके हैं, उम्मीदवारों पर मंथन हुआ है और ये इसलिए भी महत्वपूर्ण कि मंथन और चिंतन के सिलसिले Congress में थोड़े ज्यादा लंबे चल जाते हैं। जी
ललित, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है क्योंकि जितने दावे किए गए, चाहे वो स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष रजनी पाटिल हों या राज्य के प्रभारी सचिन पायलट, दोनों ने कह दिया कि मंथन का काम पूरा हो गया है। अब जो अंतिम फैसला लेना है वो केंद्रीय चुनाव समिति को लेना होगा। स्क्रीनिंग कमेटी ने सभी ग्यारह सीटों पर अपने नाम फाइनल कर दिए हैं, कुछ सीटों पर पैनल भी बनाए गए हैं। अब जो अंतिम फैसला लिया जाएगा जब केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होगी उसमें लिया जाएगा। इन्होंने सभी नामों को केंद्रीय चुनाव समिति के पास भेज दिया है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है ललित, इसमें TS Singh deo ने साफ इनकार कर दिया, वो चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। जबकि bhupesh baghel पर या दूसरे बड़े चेहरों पर जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने संभावना व्यक्त की कि हाँ वो चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन उन्होंने पूरी तरह से इसे इकरार भी नहीं किया, दावे के साथ नहीं किया, लेकिन हाँ संभावना व्यक्त की। अपने बारे में TS Singh deo ने कह दिया कि वो पारिवारिक कारणों से चुनाव नहीं लड़ेंगे। और दूसरा ये कि स्क्रीनिंग कमेटी की अध्यक्ष रजनी पाटिल या सचिन पायलट जो राज्य के प्रभारी हैं, उन्होंने साफ कर दिया है कि सब नाम फाइनल हो चुके, जो जिताऊ कैंडिडेट हैं हम उनको आ, उनको चुनाव मैदान में उतारेंगे।
जी। ठीक। ठीक।
और दूसरा जो भाजपा की राज्य सरकार है और केंद्र सरकार, इनकी जो नाकामी है वो जनता के बीच में, और अपनी भूपेश सरकार जब थी तो उसकी उपलब्धियों को लेकर जनता के बीच में जाएंगे।
ठीक। ठीक,
जी।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए। बड़े हैरत की बात है कि TS Singh deo ने भी कहा कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे। Bhupesh Baghel से भी पूछा गया था, उन्होंने कहा कि मैं तो घूम घूम कर प्रचार करूंगा। इधर Congress ने महतारी वंदन योजना को लेकर बीजेपी पर निशाना साधा। प्रदेश Congress अध्यक्ष दीपक बैज ने कहा कि इससे लाखों महिलाओं को लाभ नहीं मिलेगा। बीजेपी महिलाओं को सिर्फ लालच दे रही है। योजना में संविदा कर्मचारियों के परिवार तक को लाभ नहीं मिल रहा।
शुरू से ही कहा था कि भारतीय जनता पार्टी chhattisgarh की माता बहनों को सिर्फ लालच देने का काम कर रही है। बहुत से ऐसे जहां तक संविदा कर्मचारी के परिवार तक का लाभ नहीं मिल रहा है, वो संविदा कर्मचारी जो हप-, अपनी हक के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, उसके बाद आप पेंशनधारी माता बहनों को भी आप कटौती कर उसमें आप मतलब जितना लाभ मिलना चाहिए इस प्रदेश की माता बहनों को इस योजना से लाभ नहीं मिलेगा। मतलब भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने महतारी वंदन योजना के माध्यम से सिर्फ छलने का काम और ठगने का काम किया है।